जब से मानव ने होश संभाला और घरों में रहना शुरू किया, तब से सफाई का महत्व भी उन्होंने समझा। और भले ही घर कच्चे होते थे पहले या कैसे भी, लेकिन उन्होंने किसी प्रोडक्ट से पहले शायद पेड़ों के पत्तों से, नारियल के पत्तों से और किसी चीज़ों से घास फास को मिलाकर कोई चीज़ बनाई होगी। और कमोबेश उसी रूप में आज भी झाड़ू मिलती है, लेकिन उसके अब आकार प्रकार बहुत सारे हो चुके हैं। जी हाँ आज दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं डिस्कशन करने जा रहा हूँ झाड़ू के बिज़नेस के ऊपर। क्लीनिंग प्रोडक्ट के ऊपर यूँ तो हमारे पास बहुत बड़ी रेंज है और हमारे पास बहुत सारी प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, है अलग अलग प्रोडक्ट्स की, लेकिन झाड़ू एक ऐसा चीज़ है, ये कम से कम छोटे से छोटे स्तर से शुरू किया जा सकता है अगर आप चाहें तो, बहुत छोटे स्तर से। यूँ तो बड़ी बड़ी कंपनियाँ भी, हर धंधे में बड़ी बड़ी कंपनियाँ भी इसके लेवल इसके लेवल है तो इसके लेवल कितना भी कर लो, लेकिन मैं जो वीडियो बनाता हूँ वो नए लोगों के लिए बनाता हूँ, जो नए आदमी हैं, जो किसी व्यापार करने का सोच रहे हैं, जिनका मूड है कुछ करें कुछ करें तो क्या करें, तो आप ये कर सकते हो। इसके लिए आपको बहुत बड़ी पूंजी की आवश्यकता नहीं है और शहरों में या किसी अच्छी जगह पे फैक्ट्री होना ये भी ज़रूरी नहीं है। आप बहुत छोटे स्तर से शुरू कर सकते हैं और इवन गांव से भी शुरू कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ गांव में इसके जो कच्चा माल है ना, आसानी से उपलब्ध हो जाता है ग्रामीण क्षेत्रों में, क्योंकि घास से होता है या नारियल के पत्ते होते हैं या और भी चीज़ होती है, तो ये सारी चीज़ें वहीं मिलती हैं। तो इस बिज़नेस में कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इसमें ये कोई मशीन से बनती नहीं, आजकल प्लास्टिक की झाड़ू आ गई है, वो मशीनों से बनती हैं, लेकिन जो नारियल की झाड़ू, फूल झाड़ू, सीख वाली झाड़ू, कई तरह की झाड़ियाँ होती हैं, अलग अलग आकार प्रकार हो सकता है, लेकिन चीज़ें वही हैं। तो इसको शुरू करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10-5 हज़ार रुपये की ज़रूरत है। अगर आप चाहें तो 10-15 हज़ार रुपये से भी इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हैं। प्रॉफिट की बात आती है तो इसकी लगातार डिमांड बनी रहती है, हमेशा हर जगह डिमांड होती है, तो डिमांड कभी ख़त्म होने वाली है नहीं। तो व्यापार अगर सोचूं मैं 15-20% ही मुनाफा मान के चलता हूँ तो आप आराम से महीने का 25 से 30 हज़ार, 50 हज़ार तक कमा सकते हैं।